हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. कई इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे पहले वो देखते हैं क्या क्या है टॉपिक। तो चौवालीसवां FIDE Chess Olympiad 2022 अभी अभी समाप्त हुआ है, तो उसके रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन हैं भारतीय खिलाड़ियों के प्रदर्शन पर जो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, उस पर चर्चा करेंगे। इसके अलावा कई टॉपिक है, जैसे ब्रिटेन के किस फर्स्ट भारतीय सांसद के मकान को Blue Black का सम्मान दिया गया है ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। किस देश में Langya Virus के मामले सामने आए हैं और वहाँ फैल रहा है ये वायरस। नीतीश कुमार ने बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर कौन सी भी बार शपथ ली है। CSIR की पहली महिला महानिदेशक कौन बन गई है। इसके अलावा भी कई और क्वेश्चन हैं, सब पर चर्चा होगी। तो दोस्तों शुरू करते हैं बिना देर के हुए, और लाइक बटन जरूर दबाना, शेयर कर दीजिए तमाम मित्रों को प्लीज़। क्वेश्चन होगा, ब्रिटेन के किस पहले भारतीय सांसद के लंदन स्थित मकान को Blue Black से सम्मानित किया गया है? ब्रिटेन में भारतीय सांसद, आंसर होगा Dada bhai naoroji. ओके, न्यूज़ आप देख रहे हैं, लंदन होम है और उसको Blue Black ऑनर दिया गया है ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। ओके, Dada bhai naoroji वो ब्रिटेन के पहले भारतीय सांसद हैं थे और उनको ये Blue Black नीली पट्टिका का सम्मान दिया गया है। और वो इस घर में, आगे आपको घर दिखाते हैं, वो यहाँ पर वो आठ वर्षों तक रहेंगे। इंग्लिश हेरिटेज चैरिटी की योजना होती है एक Blue Black, और उस उसे ऐतिहासिक इमारतों को ये दिया जाता है ये सम्मान। ठीक है, दस अगस्त को दिया गया है और इस घर का नाम वाशिंगटन हाउस है। आ, लाल ईंट के का घर है, वहाँ पर एक पट्टिका भी लगा दी गई है और वहाँ पर ये लिखा है कि Dada bhai naoroji वो 1825 से 1917 तक भारतीय राष्ट्रवादी और सांसद वहाँ रहा करते थे। ओके, इंपॉर्टेंट बात यह है, Dada bhai naoroji उनके बारे में बताऊं, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के एक प्रमुख सदस्य थे और 1886 में वो सेंट्रल लंदन में हॉलबॉर्न के लिए एक लिबरल उम्मीदवार के रूप में उन्होंने चुनाव लड़ा था, लेकिन उस वक्त तो हार गए थे। लेकिन बाद में 1892 में जनरल इलेक्शन हुआ, उसमें वो लिबरल पार्टी के टिकट पर वो चुनाव लड़े और वहाँ जीत गए। और चुने जाने के बाद वो ऐसे पहले भारतीय थे जो ब्रिटिश की ब्रिटेन की संसद में वहाँ पर बैठे थे, बने थे सांसद। ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट बात यह है, क्वेश्चन हो सकता है आ जाए, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। नीतीश कुमार ने बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर कौन सी बार शपथ ली है?
आंसर होगा आठवीं बार। जनता दल यूनाइटेड के लीडर हैं नीतीश कुमार और उन्होंने 10 जुलाई को आठवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं। गवर्नर हैं वहाँ के फगू चौहान, उन्होंने उन्हें मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई। इसके अलावा तेजस्वी यादव बिहार के उप मुख्यमंत्री के तौर पर उन्होंने शपथ ली है। ओके, एनडीए से पहले गठबंधन था नीतीश कुमार का, उन्होंने तोड़ दिया गठबंधन और फिर वो आरजेडी के साथ महागठबंधन के नाम से जो एक गठबंधन था, अलायंस था, उसमें वो शामिल हो गए और आठवीं बार वो मुख्यमंत्री बने हैं, शपथ ली है उन्होंने। अब बात करते हैं FIDE Chess Olympiad 2022 जो हुआ है उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन होगा चौवालीसवां FIDE Chess Olympiad 2022 में ओपन कैटेगरी में इंडिया टू टीम ने कौन सा मेडल जीता है? इंडिया टू टीम ने आंसर होगा bronze. Bronze medal India two team ने ये जीता है। आप ये सोच रहे होंगे इंडिया टू मैं क्यों लिख बता रहा हूँ और इंडिया टू यहाँ पर लिखा हुआ क्यों है। देखिए, इंडिया की ओर से तीन तरह की टीमों ने हिस्सा लिया, ओके, भारत को रिप्रेजेंट किया, इंडिया वन, इंडिया टू और इंडिया थ्री। ओके, तो यहाँ पर बात हो रही है इंडिया टू ने कौन सा मेडल जीता है, तो वो जीता है ब्रॉन्ज मेडल। ओके, और ये प्रतियोगिता कहाँ पर हुई है? चेन्नई के पास में ही, चेन्नई में ही मल्लल ममल्लापुरम ममल्लापुरम में आयोजित की गई है। चेन्नई ने इसको होस्ट किया है और तीन टीम ने इंडिया की ओर से हिस्सा लिया, इंडिया वन, इंडिया टू और इंडिया थ्री ओपन कैटेगरी में। ठीक है, तो 9 अगस्त को इंडिया टू टीम ने ये ब्रॉन्ज मेडल जीता है। गोल्ड किसने जीता है? तो गोल्ड उज्बेकिस्तान ने जीता और सिल्वर मेडल आर्मेनिया ने जीता है। ओके, यहाँ सवाल होगा कि इंडिया टू टीम जो है उसकी अगुवाई किन खिलाड़ियों ने की? तो डोमराजू गुकेश, निहाल सरीन, आर प्रज्ञानंद, अधिबन भास्करान और रौनक साधवानी, उन लोगों ने की है। ओके, कब से कब तक ये चेस चेस ओलंपियाड हुआ है फीडे का? तो 28 जुलाई से लेकर 10 अगस्त 2022 तक ये आयोजन हुआ है। ओके, चेस ओलंपियाड और इसके जो टॉर्च रिले है उसकी उसका आयोजन भी हुआ था, वो दिल्ली में हुआ था, लेकिन मुख्य आयोजन जो हुआ है वो चेन्नई में हुआ है। ओके, तो 19 जून को टॉर्च रिले का आयोजन किया गया था। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इंदिरा गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम से टॉर्च रिले किया था पहली बार। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी से रिलेटेड अगला क्वेश्चन। चौवालीसवें FIDE Chess Olympiad 2022 में ओपन कैटेगरी में किन भारतीय खिलाड़ियों ने व्यक्तिगत गोल्ड मेडल हासिल किया है? यहाँ पर बात हो रही है व्यक्तिगत गोल्ड मेडल की, तो आंसर होगा ए और बी, यानी डोमराजू गुकेश और निहाल सरीन। तो इन दोनों ने ये गोल्ड मेडल प्राप्त किया है। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं द हिंदू में, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। और ये रहा फोटोग्राफ इन दोनों का, ओके, जीएम गुकेश और निहाल सरीन। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात यह है, व्यक्तिगत गोल्ड का मतलब ये हुआ कि जो टोटल गेम हुआ उसमें सबसे ज़्यादा हाई स्कोर इन लोगों ने बनाए थे और इसलिए ये मेडल मिला है इनको, गोल्ड मेडल। बोर्ड वन में थे ये और बोर्ड टू में थे, अलग अलग कई सारी कैटेगरी में गेम हो रहा था तो उसमें इन दोनों को गोल्ड मेडल मिला है। इंपॉर्टेंट बात ये है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले आपको इन्फॉर्म कर दूं कि अब तक का total current affairs PDF available है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना। और ये PDF आपको मिलेगा वन ईयर के मेंबरशिप के जरिए। हम लोग का करंट अफेयर्स का वन ईयर का मेंबरशिप है, इसके थ्रू मिलता है करंट अफेयर्स का PDF, weekly, monthly, quarterly, yearly, half yearly वगैरह वगैरह। वीकली मॉक टेस्ट होता है करंट अफेयर्स का, exam based monthly test series भी होता है। एक बार आप मेंबरशिप ले ले सकते हैं तो पिछले कई सारे टेस्ट सीरीज़ में शामिल होने का आपको मौका मिलता है। 40% डिस्काउंट है बुक्स पे और फ्री शिपिंग भी है। तो बुक भी आ चुकी है जनवरी से जुलाई तक की। टोटल करंट अफेयर्स की बुक है, शानदार, आपके एग्जामिनेशन में बहुत ही काम आएगा। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखना ज़रूर, आप ये बुक ले सकते हैं अमेजन पे भी और Sarkari Job News के ऐप पे भी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चौवालीसवें FIDE Chess Olympiad 2022 में ओपन कैटेगरी में किस भारतीय खिलाड़ी को व्यक्तिगत सिल्वर मेडल मिला है? व्यक्तिगत सिल्वर मेडल, आंसर होगा अर्जुन एरिगैस। ओके, फोटोग्राफ ये रहा अर्जुन एरिगैस। तो इन्होंने एक बेहतर रेटिंग प्राप्त की और उसी पर इनको सिल्वर मेडल मिला है। व्यक्तिगत श्रेणी की बात हो रही है यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चौवालीसवें FIDE Chess Olympiad 2022 में ओपन कैटेगरी में किस भारतीय खिलाड़ी को व्यक्तिगत ब्रॉन्ज मेडल मिला है? आंसर होगा आर प्रज्ञानानंद। ओके, आर प्रज्ञानानंद, ये रहा फोटोग्राफ इनका। शानदार उभरते हुए खिलाड़ी हैं ये और इनको व्यक्तिगत रूप से ब्रॉन्ज मेडल मिला है शानदार उपलब्धि के लिए। अगला क्वेश्चन लेते हैं। चौवालीसवें FIDE Chess Olympiad 2022 में गैप्रिंदाशविली कप किसने जीता? ये वाला गैप्रिंदाशविली, ओके, किसने जीता है ये प्रेस्टिजियस ये कप होता है? आंसर होगा India one. India one team ने ये जीता और इंडिया वन टीम जो है वो महिला खिलाड़ियों की टीम है। और इसमें इंडिया वन टीम में मैंने आपको बताया था कि इंडिया की ओर से तीन टीमें खेल रही थी, इंडिया वन, इंडिया टू और इंडिया थ्री। तो इंडिया वन में जो अगुवाई की कोनेरू हम्पी ने, जिन्होंने जिनका फोटोग्राफ देख रहे हैं। इसके अलावा हरिका द्रोणावल्ली, रमेश बाबू वैशाली और भक्ति कुलकर्णी, ये सब शामिल थे। तो इन्हें ये प्रेस्टिजियस कप मिला है, गैप्रिंदाशविली कप।
ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चौवालीसवें FIDE Chess Olympiad 2022 women's category में इंडिया वन टीम ने कौन सा मेडल जीता है? कौन सा मेडल जीता है? आंसर होगा ब्रॉन्ज। ओके, पिछला था वो स्पेशल कप मिला था और यहाँ पर बात हो रही है ब्रॉन्ज मेडल मिला है इन्हें। ठीक है, वुमेन कैटेगरी की बात हो रही है यहाँ, ये आप देख रहे हैं न्यूज़ भी द हिंदू में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 9 अगस्त को ये ब्रॉन्ज मेडल जीता गया है। इंडिया टीम 11वें राउंड में अमेरिका से हार गई, जिसकी वजह से ब्रॉन्ज मेडल में ही संतोष करना पड़ा। और इंडिया वन टीम की अगुवाई कौन-कौन कर रहे थे? कोनेरू हम्पी, हरिका द्रोणावल्ली, रमेश बाबू वैशाली और भक्ति कुलकर्णी, उन सभी ने। ठीक है, वुमेन्स कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है यूक्रेन ने और जॉर्जिया ने सिल्वर मेडल जीता है। ठीक है, ये लिस्ट भी आपके सामने रही वुमेन्स की। अगला क्वेश्चन लेते हैं इससे रिलेटेड। चौवालीसवें FIDE Chess Olympiad 2022 के शुभंकर का नाम बताएं। क्या था शुभंकर? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आंसर होगा थम्बी। ओके, और फोटोग्राफ दिखाता हूं मैं, ये तो न्यूज़ रहा और ये रहा थम्बी, जो कि एक व्यक्ति है की तरह है जिसके सिर के ऊपर, मतलब सिर जो है वो घोड़े का है और उसने लुंगी पहना हुआ है हाफ और ये एक शर्ट पहनी हुई है। तो ये है थम्बी नाम से और ये शुभंकर जो है वो लॉन्च किया गया था। किसने लॉन्च किया था? तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन ने। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात ये है। और थम्बी जो है तमिल शब्द है, उसका मतलब क्या होता है? छोटा भाई होता है। ओके, थम्बी मतलब छोटा भाई। अगला क्वेश्चन लेते हैं, चौवालीसवें FIDE Chess Olympiad 2022 के एंथम वणक्कम चेन्नई उसे किसने कंपोज किया? ओके, एंथम का नाम क्या है? तो वो है वणक्कम चेन्नई, ये एंथम है। तो ये किसने कंपोज किया है, लिखा किसने है और गाया भी किसने है? आंसर होगा A R Rahman. Okay, news भी आप देख रहे हैं। तो वणक्कम चेन्नई, इसका मतलब हुआ कि वेलकम टू चेन्नई। ओके, तो ए आर रहमान ने खुद ही इसे कंपोज किया, खुद ही गाया और यूट्यूब पे इसे रिलीज किया गया था। वहाँ चेन्नई में खूब इसको आ, संगीत को, धुन को वहाँ बजाया गया। अगला क्वेश्चन लेते हैं, चौवालीसवें FIDE Chess Olympiad 2022 के दौरान देश के किस ब्रिज को शतरंज की तरह रंग दिया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। आंसर होगा नेपियर ब्रिज। नेपियर ब्रिज, ये रहा नेपियर ब्रिज। इसे पूरी तरह चेस की तरह कलर कर दिया गया था और इसकी वजह से दुनिया भर में ये ब्रिज पॉपुलर हुआ है। तो इसलिए एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन हो सकता है। इस तरीके से जब आप गुजरते हैं वहाँ से तो इस तरह से नेपियर ब्रिज दिखाई देता है। चेन्नई में ये स्थित है ब्रिज और ख़ास तौर पे इसे ऐसा कलर किया गया। ओके, चलिए अब चेस ओलंपियाड से अलग दूसरे मुद्दों पर चलते हैं। तो क्वेश्चन होगा, किस देश में अगस्त 2022 में Langya Virus के मामले पाए गए हैं? Langya Virus एक नया तरह का वायरस आ रहा है। आंसर होगा चीन। चीन में पहले तो कोविड नाइन्टीन देखने को मिला था और अब ये Langya Virus वहाँ पर मिला है, मामले पाए गए हैं। चीन के कई सारे प्रांत में 35 से ज़्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं। एक ये जूनोटिक वायरस है और इसको Langya Virus कहते हैं और इसको बायोसेफ्टी लेवल फोर के रूप में वर्गीकृत किया गया है। गंभीर बीमारी बन सकता है मनुष्यों में। ये पैथोजेंस जो जानवरों और मनुष्यों में गंभीर बीमारी पैदा कर सकता है। अभी तक इसका कोई टीका मौजूद नहीं है Langya Virus का। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं इंडियन एक्सप्रेस में 35 लोग इससे पॉजिटिव हो चुके हैं चाइना में और ये इस तरह का वायरस ये देखने को मिला है। उसका जो साइंटिस्ट ने जो उसके फ़ोटोग्राफ निकाले हैं वो इस तरह का फ़ोटोग्राफ है, ठीक है। इसमें बुखार वगैरह हो जाता है और संक्रमित होता है, इन्फेक्टेड हो सकते हैं लोग, थकावट, कफ, बुखार, सिर दर्द, उल्टी, liver infection, kidney infection, platelet का काउंट कम हो जाना, वाइट ब्लड सेल काउंट कम हो जाना, तो ये सब संभावनाएँ हो सकती हैं Langya Virus के दौरान। हालांकि चीन का कहना है कि उसने इस पर कंट्रोल करने के लिए पूरी कोशिश की हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत की नई राष्ट्रपति से मिलने वाले पहले विदेशी राष्ट्राध्यक्ष कौन है? ये पिछले वीडियो में मैंने दिया था लेकिन वो एडिटिंग के दौरान वो कट गया था, ओके, तो इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को फिर से डाल दिया है। तो कौन है? इसका आंसर होगा इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। ओके, कौन? इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। ये फोटोग्राफ रहा, आप देख रहे हैं इसमें इब्राहिम मोहम्मद सोलेह और भारत की नई राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू वो मुलाकात कर रहे हैं। तो वो पहले ऐसे राष्ट्राध्यक्ष हैं जिन्होंने नई राष्ट्रपति के साथ मुलाकात की है। दो अगस्त को वो आए थे इंडिया, ठीक है, और छः एग्रीमेंट इंडिया के साथ साइन हुए थे, एमओयू साइन हुए थे, पिछले वीडियो में मैंने बताया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। उत्तराखंड का राज्य ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है नया? आंसर होगा ऋषभ पंत। ओके, ऋषभ पंत। तो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, तो उन्होंने ये ऐलान किया है कि क्रिकेटर ऋषभ पंत जो है वो राज्य के ब्रांड एम्बेसडर हैं। दरअसल ऋषभ पंत जो है मूलतः उत्तराखंड के निवासी हैं और 24 साल की उम्र में उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, ठीक है। उत्तराखंड की बात हो रही है, मुख्यमंत्री मैंने बताया पुष्कर सिंह धामी, गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। और ये रहा फोटोग्राफ।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्र सरकार ने निर्धनता यानी गरीबी और भिक्षावृत्ति यानी भीख मांगने की जो समस्या है उसके समाधान करने के लिए कौन सी योजना शुरू की है? आंसर होगा स्माइल 75। ओके, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने ये लॉन्च किया है, स्माइल 75 को लॉन्च किया है। ये पहले से मंत्रालय में स्माइल परियोजना चल रही थी। स्माइल का फुल फॉर्म ये होता है support for marginalised individual for livelihood and enterprise. तो उसका एक हिस्सा है जो पहले से चल रहा था, जो योजना चल रही थी स्माइल, उसी को अब स्माइल 75 नाम दे दिया गया है। तो इसके लिए ये है कि 2025-26 तक 100 करोड़ रुपए आवंटित किए जा रहे जाएंगे और इसके तहत यही होगा कि जो गरीब हैं और जो भीखमंगे लोग हैं, भीख मांग कर गुजारा कर रहे हैं, उनको आर्थिक रूप से थोड़ा सबल बनाया जाए। ठीक है, तो यहाँ बात हो रही है मंत्रालय किसकी, तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय की। उसके मंत्री कौन है? वीरेंद्र कुमार। अगला क्वेश्चन और बहुत महत्वपूर्ण है, council of scientific and industrial research यानी CSIR की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? पहली महिला वुमेन डीजी। आंसर होगा नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। ओके, न्यूज़ भी आप देख रहे हैं, नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी ये CSIR की पहली वुमेन डायरेक्टर जनरल बन गई हैं। केंद्र सरकार ने इन्हें नियुक्त किया है। ओके, किसकी जगह पर? तो शेखर मांडे की जगह इनको नियुक्त किया गया है। और CSIR के 80 साल के इतिहास में ऐसा पहली बार है जब किसी वुमेन डायरेक्टर जनरल को नियुक्त किया गया है। 2 साल तक वो सेवा देंगी और देश भर में जो 38 लेबोरेटरीज़ हैं और करीब 450 से ज़्यादा वैज्ञानिक हैं, उनका नेतृत्व वो करेंगी। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात ये रहा। और ये रही फोटोग्राफ इनका, ये रहा, क्या नाम है? नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं और मेंबरशिप भी आप ले सकते हैं एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। और ग्रुप डी का रिव्यू देखना मत भूलना, हम लोग लेकर आ रहे हैं। ओके, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।